नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं HINDUSTAN ORGANIC CHEMICALS के बारे में। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। आपके सामने जो रिजल्ट है वो कंसोलिडेटेड है, जो आंकड़े दिए गए हैं वो है लाख में। तो सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। जो सबसे लास्ट में आपको कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो सेकंड नंबर का कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो फर्स्ट नंबर पर कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो अब बात कर लेते हैं टोटल रेवेन्यू की। तो मार्च बीस क्वार्टर में रेवेन्यू थे दस हज़ार चार सौ इकसठ लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गए बारह हज़ार छः सौ अड़सठ लाख के और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये रेवेन्यू हो गए ग्यारह हज़ार पाँच सौ संतावन लाख के। तो अगर हम बात करते हैं टोटल रेवेन्यू के ईयर ऑन ईयर में, यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, तो वो हमें रेवेन्यू बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो वहाँ पर हमें रेवेन्यू घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। तो मार्च बीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे बारह हज़ार पाँच सौ एक लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गए ग्यारह हज़ार दो सौ बीस लाख के और मार्च इक्कीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस हो गए दस हज़ार आठ सौ सात लाख के। तो अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, यानी कि ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, यानी कि दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ भी हमें एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में रेवेन्यू बढ़े हैं और ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस जो है वो घटे हैं। बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो सेवन्थ नंबर का पॉइंट है profit oblique loss before tax. March बीस क्वार्टर में दो हज़ार उनतालीस लाख के लॉस थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में एक हज़ार चार सौ सैंतालीस लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में सात सौ पचास लाख के प्रॉफिट हुए। तो अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, यानी कि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देख लेते हैं इलेवंथ नंबर पॉइंट को, net profit oblique loss for the period को। तो मार्च क्वार्टर बीस में दो हज़ार उनतालीस लाख के जो लॉस थे उसके स्थान पर दिसंबर बीस में एक हज़ार चार सौ सैंतालीस लाख के प्रॉफिट हुए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में सात सौ पचास लाख के प्रॉफिट हुए। तो अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, यानी कि ईयर ऑन ईयर में कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आती हुई नज़र आ रही है, यानी कि कंपनी ने ईयर ऑन ईयर में परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर करके दिखाया है। और अगर बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, तो यहाँ हमें नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर ओवरऑल हम ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस को देखते हैं तो काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस नज़र आ रहा है। कंपनी के एसेंशियल्स को देख लेते हैं। कंपनी का मार्केट कैप है तीन सौ तीन करोड़। नंबर ऑफ शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है छः दशमलव सात दो करोड़। शेयर का जो पीबी रेशियो है वो है नौ दशमलव सात पाँच का। डिविडेंड यील्ड ज़ीरो प्रतिशत का है। कैश रिजर्व की बात करते हैं तो एक सौ तीन दशमलव छः पाँच करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग अंठावन दशमलव सात आठ प्रतिशत की है। सेल्स ग्रोथ माइनस छत्तीस दशमलव चार चार प्रतिशत का है और आर ओ सी माइनस चार दशमलव पाँच छः प्रतिशत का है। एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो नौ सौ बावन रुपये तेरह पैसे, नौ सौ बावन दशमलव एक तीन करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर का जो पी है वो यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। फेस वैल्यू दस रुपये है, बुक वैल्यू चार दशमलव छः तीन रुपये है। कंपनी के कर्जे की बात करें तो सात सौ बावन करोड़ के कर्जे हैं, तो कैश रिजर्व से ज़्यादा है और मार्केट कैप से दुगने से भी ज़्यादा है।
ईपीएस को देखें तो माइनस दो दशमलव एक दो रुपये है, आर ओ ई माइनस एक सौ बाईस दशमलव दो जीरो प्रतिशत का है और प्रॉफिट ग्रोथ माइनस दो सौ तैंतीस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत का है। अब बात करते हैं शेयर प्राइस की, तो वह है पैंतालीस रुपये बीस पैसे last trading price. Last trading day की परफॉर्मेंस की बात करें तो माइनस जीरो दशमलव छः छः प्रतिशत यानी कि निगेटिव रिटर्न्स रहे। बात करते हैं अगर फिफ्टी टू वीक्स के लो की तो वह है बारह रुपये बीस पैसे और बात करें अगर फिफ्टी टू वीक्स के हाई की तो वह है सैंतालीस रुपये नब्बे पैसे। पिछले एक साल के रिटर्न्स की बात करें तो दो सौ बारह दशमलव आठ जीरो प्रतिशत के रिटर्न्स रहे, यानी कि जितने भी पैसा लगाया था उनको दो सौ प्रतिशत से ज़्यादा के रिटर्न्स इस शेयर में अभी तक मिल चुके हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड्स को देख लेते हैं तो 2017 में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो एक सौ तिरासी करोड़ था, जो कि 2018 में बढ़कर 345 करोड़ हो गया, 2019 में 628 करोड़ का हो गया और 2020 में तीन सौ बावन करोड़ का हो गया। तो 17 से 18, 18 से 19 में तो रेवेन्यू बढ़े हैं, लेकिन 19 से 20 में इसमें कमी आई है। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस को, तो 2017 में माइनस दो सौ संतावन करोड़ के लॉस थे, जो कि 2018 में एक सौ छियासी करोड़ के लॉस हुए, 2019 में बहत्तर करोड़ के प्रॉफिट हुए और 2020 में छियानवे करोड़ के लॉस हुए। तो हम 17 से 18 में लॉस को घटते हुए देख रहे हैं। 18 से 19 में लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आई थी, लेकिन 19 से 20 में कंपनी ने फिर से लॉस दिखाए हैं। तो यहाँ पर हमने फाइनेंशियल ट्रेंड्स को देख लिया है, पिछले चार वर्षों में कंपनी ने किस तरीके से परफॉर्म किया है उसको समझ लिया है। अब हम देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न को। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में थी अंठावन दशमलव सात आठ प्रतिशत, जो कि अभी भी बनी हुई है। डी I S की होल्डिंग्स की बात करें तो जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत थी, वो, वो अभी भी बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग्स पहले नहीं थी, अभी भी नहीं है। और पब्लिक होल्डिंग इकतालीस दशमलव दो एक प्रतिशत थी, जो कि अभी भी बनी हुई है। तो इस प्रकार अगर हम ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करते हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ईयर ऑन ईयर में कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर होता हुआ नजर आ रहा है। तो इस प्रकार हमने कंपनी के रिजल्ट्स को देखा है और हमने शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देखा है, जिसमें डी I S की होल्डिंग्स ना के बराबर है और एफ I S की कोई होल्डिंग्स नहीं है। तो अब जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।